Good morning class. Today again we discuss the few question of self practice 12B. कल मैंने आपको होमवर्क में वन टू फाइव तक क्वेश्चंस दिए थे और टॉपिक हमने स्टार्ट किया था एंगल, जिसमें मैंने आपको एंगल कहते किसे हैं, बनता कैसे है, arms, vertex, interior and exterior angle and types of angle के बारे में बताया था। टाइप्स ऑफ एंगल यानी ज़ीरो डिग्री से लेके थ्री सिक्सटी डिग्री के बीच में कितने तरह के एंगल्स होते हैं, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। उसमें मैंने आपको बताया था राइट एंगल। राइट एंगल यानी एग्जैक्ट 90 डिग्री, यानी वन स्टैंडिंग लाइन और वन स्लीपिंग लाइन से जो एंगल बनता है उसे हम कहते हैं राइट एंगल। एंगल को और अच्छे से समझने के लिए सबसे इजी एग्जांपल होता है क्लॉक। अगर आप अपनी क्लॉक को ध्यान से देखेंगे तो पूरे दिन 360 डिग्री के रोटेशन में घूमती है क्लॉकवाइज। उसमें acute angle, obtuse angle, right angle, straight angle, reflex angle और कंप्लीट एंगल, सारे तरह के एंगल उसके अंदर बनते हैं। पूरे दिन में ज़ीरो डिग्री से लेके वापस वो 360 डिग्री पर कंप्लीट करती है। तो मैंने उसमें आपको राइट एंगल जो बताया था, राइट एंगल यानी एग्जैक्ट 90 डिग्री, उसी से रिलेटेड यहाँ पे एक क्वेश्चन है। Question number six, name the number of right angles the hour hand on the clock face turns through in the direction form. Clock form में यानी ये हमेशा क्लॉक वाइज जो है ट्वेल्व से वन, वन से टू, टू से थ्री, इस तरह से वापस क्लॉक घूमती है। सेकंड की सुई अपना, मिनट की सुई अपने टाइम पर और आवर की सुई अपने टाइम पर। तो कितने राइट एंगल हमारे बनते हैं अगर ये जो टाइम लिखा हुआ है। तो पहला जो टाइम है वो है बड़ी वाली सुई ट्वेल्व पर, छोटी वाली सुई थ्री पर, यानी ट्वेल्व टू थ्री। तो आप देखोगे जब बड़ी वाली सुई ट्वेल्व पर है और छोटी वाली सुई थ्री पर है, कौन सा एंगल हमारा बन रहा है? एग्जैक्ट राइट एंगल। तो कितना एक angle, one right angle, right angle बन रहा है। तो कितने राइट एंगल बन रहे हैं? वन राइट एंगल, एक ही राइट एंगल है। देखो ये exact right, one right angle. Next twelve to nine, यानी घूमते घूमते three four five six seven eight nine. अब ये जो एंगल बना कुछ इस तरीके से, तो अगर हम इधर से देखें तो राइट एंगल नज़र आ रहा है, लेकिन जब हम ये पूछ रहा है कितने राइट एंगल बने, ट्वेल्व टू थ्री एक राइट एंगल बना, ट्वेल्व टू सिक्स यानी वन राइट एंगल, और यहाँ थ्री टू सिक्स दूसरा राइट एंगल बना, देन सिक्स टू नाइन तीसरा राइट एंगल, क्योंकि हमारा जो राइट एंगल बनेगा वो एक इधर फिर सीधा हो गया यानी वन एटी डिग्री, देन वापस इधर गया नाइन्टी डिग्री यानी टू सेवेंटी डिग्री। तो कितने राइट एंगल बने ट्वेल्व टू नाइन के बीच में? Three right angles, three राइट एंगल्स। एक बार इधर twelve to three, then twelve to six में गया तो थ्री से सिक्स के बीच का यहाँ एक राइट एंगल, then इधर नाइन, तो थ्री राइट एंगल। अब यही सुई वापस ट्वेल्व टू ट्वेल्व पर पहुँच जाए तो थ्री सिक्सटी डिग्री कंप्लीट हो जाएगा। यानी थ्री सिक्सटी डिग्री में कितने राइट एंगल्स होंगे? तो राइट एंगल का पता करने के लिए थ्री सिक्सटी डिग्री को अगर हम नाइन्टी से डिवाइड कर लेंगे तो कितने राइट एंगल आएँगे? फोर राइट एंगल। यानी राइट एंगल का जो मेजरमेंट है वो है नाइन्टी डिग्री। ओके, इसी तरह से इसे और भी रिलेटेड इसी एक्सरसाइज के क्वेश्चन है जिसे आप करेंगे। दो मैंने आपको समझा दिए हैं। नेक्स्ट है आपका question number nine, given below the letters of English alphabet. English alphabet यानी A B C D Z तक लिखी हुई है। इसमें से मुझे बता रहा है कि एक्यूट एंगल कितने हैं ये बता दो, ऑब्ट्यूस एंगल कितने हैं ये बता दो, राइट एंगल कितने हैं ये बता दो। एक्यूट एंगल जितने भी होंगे वो कुछ इस तरीके के होंगे, यानी अंदर की ओर। अब ये ऐसे ऐसे इस तरीके से देखोगे तो ऐसे अंदर की ओर आते हुए एंगल एक्यूट एंगल होंगे। तो अल्फ़ाबेट में मुझे इस तरह के एंगल्स खोजने हैं जो एक्यूट होंगे। ऑब्स्ट्यूस एंगल जो होंगे कुछ इस तरीके से होंगे, इधर से ऐसे करके इधर से, है ना, इस तरीके के जो एंगल होंगे जो बाहर की ओर होंगे, these are called obtuse angle. Right angle जो होंगे वो कुछ इस तरीके से होंगे, यानी इस तरीके से जो हमारे एंगल बनेंगे, these are called right angle. यानी एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल लाइन जहाँ मिलेगी उसे हम राइट एंगल बोलेंगे। एक्यूट एंगल हमारे अंदर की ओर आएँगे, ऑब्स्ट्यूस एंगल हमारे बाहर की ओर आएँगे। चलिए इंग्लिश अल्फ़ाबेट में देखते हैं कितने एक्यूट हैं, कितने ऑब्स्ट्यूस हैं और कितने राइट हैं। ए से शुरू करते हैं। ए एक्यूट एंगल है, बी ना तो एक्यूट है ना ऑब्स्ट्यूस है, सी ये भी नहीं, डी भी कर्व्ड लाइन, कर्व्ड लाइन में एंगल नहीं बनता है, ई एक्यूट नहीं है, एफ भी एक्यूट नहीं है, G curved line, H I J K, K में देखो बन रहा है एक्यूट एंगल, एल नहीं, एम देखिए दो एक्यूट एंगल बन रहे हैं, एन में भी बन रहा है, ओ नहीं, पी नहीं, Q R S T U V में देखो मैंने पहले बोला एंगल बनाने के लिए स्ट्रेट लाइन चाहिए, कर्व्ड लाइन के फिगर को हम नहीं देखेंगे। तो वी डब्ल्यू में भी है, एक्स में भी एक्यूट एंगल है और वाई जेड में भी हमारा एक्यूट एंगल है, वाई भी है और जेड भी हमारा एक्यूट एंगल है।
अंदर की ओर हमारा एंगल है। देन कह रहा है ऑब्स्ट्यूस, मैंने क्या बोला, बाहर की ओर के जितने एंगल होंगे वो ऑब्स्ट्यूस। तो अभी तो मैंने ये ले लिए, तो आप के में अगर ध्यान से देखो तो बाहर की ओर भी है, तो को एक्यूट भी है और के ऑब्स्ट्यूस भी है। उसी तरह से वाई, वो भी एक्यूट भी है और ऑब्स्ट्यूस भी है, और कोई एंगल हमारा ऑब्स्ट्यूस एंगल नहीं है। Then right angle, right angle यानी स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। ये तो ई में है, एफ है, जितनी भी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, एच है, एल है, आई भी बोल सकते हैं हम, यहाँ देखो एल, टी, ये सारे के सारे हो गए राइट एंगल्स। एक्यूट एंगल यानी एंगल अंदर की ओर होगा, जीरो से बड़ा होगा, 90 से छोटा, यानी स्ट्रेट लाइन नहीं आ रही होगी, और वर्टिकल और स्ट्रेट, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ऑब्स्ट्यूस बाहर की ओर होगा, यानी 90 से बड़ा और 180 से छोटा, right exact 90 degree. Okay, question number 10, यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया है। इस डायग्राम में आपको कुछ एंगल्स बने हैं। एंगल पढ़ना आपको मैंने बताया, जब भी पढ़ेंगे वर्टेक्स बीच में आएगा। हम वैसे मेरा एक एंगल बन रहा है, देखो B C A, A C B, A B C, B D C, A D B, इस तरह से हमारे एंगल बन रहे हैं। यहाँ मैंने कुछ एंगल्स के नाम लिखे भी हैं। यहाँ मुझे ये बताना है कि इसमें से एक्यूट कितने हैं, राइट कितने हैं, कौन सा एक्यूट है, कौन सा राइट है, कौन सा ऑब्स्ट्यूस है और कौन सा स्ट्रेट एंगल है। एक्यूट यानी लेस देन 90 डिग्री, ऑब्स्ट्यूस यानी greater than 90 degree, right exact 90 degree और स्ट्रेट एंगल। ओके, चलिए तो देखते हैं पहला एंगल कौन सा मैंने लिया है, बी ए सी। तो देखें बी ए सी, मैंने क्या बताया था, एक्यूट एंगल यानी हमारी लाइन अंदर की होती है दोनों ओर से, इधर से भी और इधर से भी। तो हम जब एंगल देखें तो ये मेरे बीच का है ए वर्टेक्स, यानी मुझे ए को देखना है, बी ए सी। तो ये जो ए है अंदर की ओर है, अंदर की ओर है तो कौन सा एंगल है, एक्यूट एंगल। कौन सा एंगल है, एक्यूट एंगल। दूसरा देखते हैं A B C, A B C, ये भी एंगल हमारा अंदर की ओर आ रहा है, ए बी सी। जब अंदर की ओर है बी तो कौन सा है, एक्यूट एंगल। तीसरा कह रहा है ए सी बी, ये देखो ये बाहर जा रहा है ए सी बी, जब बाहर जा रहा है तो कौन सा एंगल है? Obtuse angle, obtuse angle. Then D C A, D C A ये भी देखो अंदर आ रहा है, डी सी ए कौन सा है? Acute angle. A D C ये भी कौन सा है? Acute angle. A D B ये देखो स्ट्रेट लाइन होगी, जैसे स्ट्रेट लाइन होगी ये हो गया straight angle, straight angle. So आपका होमवर्क है solve self practice twelve B question number six to ten in maths copy. Thank you.